हाई गाईज, वेल्कुम टू क्वेस्टन बैंक क्राफ आज के वीडियो में मैं आप सभी को लड़ू को पाल के लिए बहुत की सुन्दर सी मुड़ा चेयर बनाना सिखाऊंगी और वो भी रुमाल यानि की हैंकी की साहता से तो यहाँ पे मैंने दो डिफरिंट कलर की हैंकी ले लिए यह एक है ब्लू कलर की और दूसरे वाली जो यहाँ पर हम ले रहे हैं वो है यलो कलर की आप जो है कलर कॉमिनेशन अपने किसा आप से रख सकते हैं तो चली अब हम मुड़ा जेर बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए यहाँ पे मैंने किस तरीके का कार्ट बोर्ट का रोल ले लिया है और अब मैं इससे जो है हैंकी से कवर करूंगी तो यहाँ पे मैंने हैंकी की इस तरीके की एक छोटी सी पटी भी काट लिया है और glue लगाते लगाते हमें इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे cover करना है यहाँ पे मैं इसे glue gun से paste करके बना रही हूँ आप चाहें तो fevy call, fevy bond किसी का भी use कर सकते हैं देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से glue gun से चिपका कर इसको तयार कर रही हूँ यह जो यहाँ पर मैंने हैंक की लिया है यह स्ट्रेचिबल है तो देखिए अब जो यहाँ पर एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हम अंदर की तरफ इस तरीके से चिपका देंगे जिससे क्या इसके कॉर्नर्स पर अच्छी फिनिशिंग भी आ जाएगी यहाँ पर हमने color blue and yellow लिया है आप अपनी खिसाब से ले सकते हैं अब यहाँ पर मैंने paper को जो है इस तरीके से cut कर लिया है मैंने इसको कैसे cut किया है मैंने इसको जो है roll के kिसाब से cut किया है देखिए कुछ इस तरीके से ये जो है हमें मुड़ा चेयर का जो बैक का हिस्सा है वो तयार करना है उसके लिए मैंने इसको कट करा है और सेम प्रोसेजर से कार्ट बोर्ड भी यहाँ पर मैंने कट कर लिया है अब मैं इसके उपर फोम लगा दूँगी तो देखे अब यहाँ पर हमने ग्लूगन की सायता से फोम भी इसके उपर चपका दिया है और अब मैं लूँगी यलो कलर का हैंकी और इसके थूँग है मैं इसको अच्छे से कवर अब कर दूँगी देखें यहाँ पर इस तरीके से ग्लूगन से चिपका के ही मैं इसको cover कर लेती हूँ देखें यह हमीं जो है इसके साथ कुछ इस तरीके से joint करना है अब यहाँ पर मैंने blue color के hanky की इस तरीके की एक पतली पत्ती और काट लिया है और इसके corner पे हम इससे as a pipe pin के तौर पे लगाएंगे ये देखिए pipe pin जैसे हम लगाते है न वैसे हम इसको लगाना है और अब यहाँ पे मैंने एक छोटा सा cardboard का piece ले लिया है circular shape में और इसके उपर मैं foam को चिपकाऊंगी और उसके बाद हम इसे एक hanky के piece से cover up कर देंगे तो देखिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पे glue gun लगा रही हूँ और अब जो हमारे foam के pieces है मैं इनको चिपका दूँगी और अब इनको मैंने hanky से भी cover up कर लिया है अब जो हमने roll cover करके तयार किया था उसके उपर मैं इनको चिपकाऊंगी जिसके लिए यहाँ पे सबसे पहले मैं corners पे glue gun लगा रही हूँ और मैंने circular cardboard भी cut करके रखा हुआ था side में जिसको मैंने लगा दिया है और अब इसके उपर जो हमने गदी तयार की थी वो लगा दिये देखे यह हमारी मुड़ा चेयर का base तयार है अब हम इसके back पे इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे joint कर देंगे glue gun की सायता से मैं इसको यहाँ पे चिपका दूँगी तो देखे फ्रेंज यह हमारी संदर सी मुड़ा चेयर बन के तयार है यहाँ पे मैंने इसको गोटा पती लेच से सजा दिया है यह हमारी प्यार इसको काना जी के लिए है इसलिए मैंने इसको decorate भी किया है और यहाँ पे हमने foam का यूज इसलिए किया था क्योंकि यह हमने लड़ गोपाल के लिए बनाया है otherwise आप सरिफ जो है कार्डबोर्ड की साहिता से भी इसे रेडी कर सकते है So friends अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इससे लाइक करें शेर करें और हमारी चानल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया के तो सब्सक्राइब भी करें बाई